जो MODI भक्त है उनको सुबह शाम ढाई सौ ग्राम गोबर चाहिए और गौमूत्र पीना चाहिए। बाबा रामदेव ने कहा ओबीसी की ऐसी तैसी मतलब MODI की ऐसी तैसी।
था।
जेल भेज की डंडी लगाओ, सलवार पहन के भगेगा फिर सही बोलेगा। ये बेशरम है।
इतने बड़े ब्रांड एम्बेसडर हैं वो पतंजलि के, उनको जेल भेजेंगे?
आप आप लोगों ने ही उनको कवर किया था, सलवार पहन के भागा था, भूल गई। सलवार पहन के हरी हरी सवार सलवार थी, भूले ना बाबा रामदेव जी। तो ये सब बेशर्मी है। देखिए, धर्म के नाम पे ये लोग पाखंड फैलाते हैं और कोई PROTEST करे तो वो आग लगा देते हैं, कहीं नफरत फैलाते हैं। बिल्कुल ही राजनीतिक मुद्दा है, क्योंकि राजनीतिक तरीके से ही दमन किया जा रहा है। पुलिस लगाई जा रही है, ईडी भेजी जा रही है, हर तरह की चीजें की जा रही है। जितने लोगों की मानसिकता सड़ी हुई है उनको गंगा जल से खुद ही धुलना चाहिए, उनके दिमाग को निकाल, उनको दिमाग को निकाल के गंगा जल धुलना चाहिए।
MODI भक्त बन जाओ तुम, कुल मिला के ये देखा जा रहा है।
जनता नहीं बन रही है तभी तो पगलाए हैं ये लोग। सरकार पूरी तरह से भ्रष्ट और करप्ट है। जनता की आवाज दबाने का प्रयास है और कोई दबने वाला नहीं है।
नमस्कार, मैं NOORJAHAN और आप देख रहे हैं JANHIT AWAZ। नौकरी नहीं न्याय चाहिए, ये नारा लगाते हुए डॉक्टर रितु सिंह डेढ़ सौ दिनों से धरने पर बैठी हुई थी और हद तो तब हो गई है जब उन्हीं का जो साथ देने वाले आशुतोष जी थे उनके ऊपर जो है चाय फेंकी गई, गरम गरम चाय फेंकी गई, जलाने की कोशिश की गई और यहाँ तक कि चाकू मारने तक की कोशिश की गई है। ये सरकार किस तरीके की चीजें कर रही है, इसी चीज पे बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं बाल योगी जी। सर, क्या कहेंगे, क्या चल रहा है ये सब?
लोकतंत्र की हत्या। आप जैसी बहन को कहीं कहीं उत्तर प्रदेश में अपने आप को आग लगाना पड़ता है तब जाके तो मुकदमा लिखा जाता है।
तो ये जो लोकतंत्र की हत्या आप बता रहे हैं, लेकिन उसी दूसरी तरफ कहा जा रहा है कि संविधान और लोकतंत्र को बचाने वाले हमारे MODI जी ही हैं।
हम्म मजाक अच्छा था, मजाक अच्छा था,
मजाक नहीं है, ये सच बात है।
मजाक अच्छा था। मैं कहता रहा हूँ, देखिए आप मुझे एक बात और बताइए, सबरीमाला का जिक्र किया गया था, देश के राष्ट्रपति जी को दो जगह नहीं बुलाया गया, एक संसद घर में नहीं बुलाया गया और एक इधर नहीं बुलाया गया, कहाँ पर? राम मंदिर में नहीं बुलाया गया। क्यों?
तो अब क्या समझना चाह रहे हैं, राजनीतिक मुद्दा बनाया जा रहा है, किस तरीके से देख रहे हैं?
राजनीतिक ही मुद्दा, राजनीतिक मुद्दा बिल्कुल है, बिल्कुल ही राजनीतिक मुद्दा है, क्योंकि राजनीतिक तरीके से ही दमन किया जा रहा है। पुलिस लगाई जा रही है, ईडी भेजी जा रही है, हर तरह की चीजें की जा रही है।
हम्म। लेकिन वो एक शांतिपूर्वक प्रदर्शन करने कर रहे थे, तो इस तरीके से पहले से ही बैरिकेडिंग कर देना और लोगों को वहाँ अलग-अलग कर देना और धारा 144 लगा देना, ये कहाँ तक का न्याय है?
धारा एक सौ चौवालीस लगा देना कहाँ तक का न्याय है? इनको डर किस बात का है? दलित PROTEST कर रहा है इसलिए, या उसकी बात सही है इसलिए? अब PROTEST इस देश का अधिकार रहता है।
तो क्या हम ये कह सकते हैं कि अब क्या धरना, धरना करने का भी अधिकार छीन लिया गया है?
ये आप लोग समझिए, आप लोगों की गिरफ्तारी हो रही है सिस्टर, हमारी थोड़ी ना हो रही है।
हम्म।
आप ही गिरफ्तारी हो रही है, हमको तो मनुवादी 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 कहते हो आप लोग।
हम्म। पर आप भी तो साथ दे रहे हैं ना डॉक्टर रितु सिंह का।
अरे तो साथ देने की सजा भी तो भुगत रहे हैं।
क्या सजा भुगत रहे हैं?
साथ देने का ही सजा भुगत रहे हैं सब लोग। किसी को जला दिया जा रहा है, किसी को भगा दिया जा रहा है। अरे हम ही भुगतेंगे क्या? अगर हम भुगते या और लोग भुगते, क्या मतलब वो इंसान, अगर हम आए तो हम इंसान है, वो इंसान नहीं है।
हम्म।
क्या मटका वाला और झाड़ू वाली प्रथा लगाएँगे क्या?
हम्म।
देखिए गलत तो है। वो MODI जी ने कहा कि सबसे बड़े ओबीसी हम खड़े हैं
हम्म।
और पूरे सचिवालय में तीन ओबीसी हैं।
हम्म। तो वो खुद सबसे बड़ी ओबीसी खड़े हैं ना।
और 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 बाबा रामदेव ने कहा ओबीसी ओबीसी की ऐसी तैसी, मतलब MODI की ऐसी तैसी।
हम्म।
अब लो हो गया खेल।
अरे उन्होंने बोला ना कि मैं ओबीसी नहीं ओवैसी बोल रहा था।
नहीं नहीं, वहाँ उन्होंने ओबीसी ओबीसी बोला है।
बाद में ठीक भी तो करा है कि ओबीसी नहीं ओवैसी बोल रहा था।
अरे जेल भेज के डंडी लगाओ, सलवार पहन के भगेगा फिर सही बोलेगा।
हम्म।
ये बेशरम है।
इतने बड़े ब्रांड एम्बेसडर हैं वो पतंजलि के, उनको जेल भेजेंगे?
आप आप लोगों ने ही उन्हें कवर किया था, सलवार पहन के भागा था, भूल गई।
हम्म।
सलवार पहन के हरी हरी सवार सलवार थी, भूले ना बाबा रामदेव जी।
हम्म।
ढाई आंख, इनकी एक आंख आधी है।
हम्म। तो उनका साथ नहीं दे रहे हैं, बस उन्होंने सीधे तौर पर बता दिया बाद में कि ओबीसी नहीं ओवैसी था।
आपको उन्होंने बताया था तीस का पेट्रोल देंगे, मिला आपको तीस का पेट्रोल?
MODI भक्त बन जाओ तुम, कुल मिला के ये देखा जा रहा है।
जनता नहीं बन रही है तभी तो पगलाए हैं ये लोग। छात्र अगर MODI भक्त होता तो कपड़े उतार के यहाँ PROTEST ना कर रहा होता। मध्य राजस्थान में सरकार बनने के बाद इन्होंने सबसे पहले बेरोजगार करना शुरू कर दिया। आप अगर देखें जो MODI भक्त हैं उनको सुबह शाम ढाई सौ ग्राम गोबर चाहिए और गौमूत्र पीना चाहिए, तब तो हम भक्त हैं। देखिए हमारे यहाँ हर चीज, देखिए गो, गोबर हमारे यहाँ पूजा होती है। हमारे यहाँ जिस जिस चीज़ की पूजा होती है वो खा नहीं लेते। अगर इनको ज़्यादातर खाने जो है धतूरा खा लें, भांग खा जाएं पूरा इकट्ठा इकट्ठा करके, वो भी तो प्रसाद है। तो ये सब बेशर्मी है। देखिए धर्म के नाम पे ये लोग पाखंड फैलाते हैं और कोई PROTEST करे तो वो आग लगा देते हैं, कहीं नफरत फैलाते हैं। ये PROTEST करे तो पुलिस भी लग जाती है। वहाँ पुलिस क्यों नहीं दी गई? सुरक्षा बल की तैनाती क्यों नहीं की गई? उनको सुरक्षा क्यों नहीं दी गई? सवाल है आपसे।
हम्म। इसमें एक और चीज देखी जा रही है कि उन्होंने बोला डॉक्टर रितु सिंह ने कि वहां से हमारा जो पूरा टेंट था जहाँ पे वो धरना दे रही थी वो हटा दिया गया और उसके बाद उसे गंगा जल से धोया गया। तो मतलब अभी भी क्या वो छुआछूत वाली जो भावनाएं हैं वो विचारधारा खत्म नहीं हुई है क्या अभी तक?
किसने धुला है? देखो जितने जितने लोगों की मानसिकता सड़ी हुई है उनको गंगा जल से खुद ही धुलना चाहिए, उनके दिमाग को निकाल, उनको दिमाग को निकाल के गंगा जल धुलना चाहिए। आने वाले समय में ये चीजें बाबा साहब ने खत्म कर दी है। छुआछूत किस बात का छुआछूत? mayawati जी ने पैर छुआया था ब्राह्मणों से, भूल गए ये लोग।
हर समय आता है, हर दिन आता है। अब मौलाना साहब ने कहा कि हर अभी हर कुत्ते का दिन आया है, हमारा दिन भी आएगा तो उनको जेल में डाल दिया गया।
हम्म।
आप देखिए ना देना तानाशाही।
हम्म। लेकिन अब संविधान देख रहे हैं, संविधान अभी भी मौजूद है, लोकतंत्र अभी भी मौजूद है, लेकिन उस चीज को गंगा जल से धोना।
बड़ा पाव के लिए क्यों नहीं है? बड़ा पाव जानती है किसका नाम बड़ा पाव है?
हम्म।
किसका नाम है?
बताइए।
सुदर्शन टीवी के चैनल वाले का नाम क्या नाम है उसका?
हम्म।
बताओ, नाम बताइए उसका क्या है?
हम्म।
चौहान नाम है ना? वो चौहान जो है बड़ा पाव ऐसा मुंह लेके दिन भर तलवार दिखाता है, उसको कोई जेल किया?
हम्म।
आप तो मैं दिखाते हो तलवार दिखाता, देखो मैं काट दिया, नाचने गाने लगता, तब तो कोई नहीं बोलता।
हम्म।
बागेश्वर वाले बाबा कुछ बोलते तब तो कोई नहीं बोलता।
हम्म।
मुसलमानों को गरीब गलत लोग मुसलमानों के खिलाफ तब तो कोई नहीं बोलता। और उन्होंने क्या, उन्होंने फिलिस्तीनी इजराइल के मसले में बोला तो उनको जेल में डाल दिया।
हम्म। और अब तो दंगाइयों की जो है गिरफ्तारी तक हो रही है।
अब बलात्कारियों को छोड़ा, पेरोल मिल रही है।
हम्म।
आप बताइए, राम रहीम, राम, मानिए अगर आप वो पीड़ित परिवार होती तो क्या राम रहीम की पैरोल मिलने पे आप खुश होती?
हम्म। नहीं।
तो क्यों छोड़ा जा रहा है उनको? आसाराम को छोड़ने की बात की जा रही है, आप लोगों के लिए अन्याय है।
जी।
बिल्किस बानो का आरोपी को छोड़ा गया, आपके लोगों के लिए अन्याय है।
हम्म।
तो यही तो ये लोग करते हैं।
हम्म।
क्या हुआ निर्भया कांड में? मिट्टी के तेल जलाया गया,
हम्म।
आधी रात को जलाया गया। क्या मजाक है, सोचिए, लोकतंत्र का मजाक है।
हम्म। हम्म। अगर कोई भी MODI सरकार के समर्थन में नहीं है तो फिर वो कैसे कह सकती है कि अब की बार 400 पार, जगह जगह पोस्टर दिख जाएंगे आपको, ये लिखा हुआ दिख जाएगा अब की बार 400 पार।
अब आप देख देखिए, हम अब मैं आपको बता दूं, अभी आप हमको दो पाँच लाख रुपए दो, हम आपको अपने मोहल्ले में अपनी फोटो दिखा लगा देंगे हर जगह पे।
हम्म।
अब की बार पंडित सरकार, अब की बार पंडित सरकार, अब की बार पंडित सरकार, अब की बार योगी सरकार, ऐसे लगा देते हैं।
हम्म।
सरकार आ गई। पाँच लाख हमने किस पे लगाया? पोस्टर बनाने, मेट्रो के पोस्टर में लगाया, इधर लगाया। अब योगी जी उत्तर प्रदेश में काम करते हैं, दिल्ली दिखाते हैं।
हम्म।
मध्य प्रदेश में काम होता है, दिल्ली पोस्टर लगता है। और पोस्टर की कीमत कितनी होती है? तो समझिए, आप खेल समझिए।
हम्म। तो फिर वो दावे वादे किस तरीके से कर रहे हैं कि 400 पार, जब महिला उनसे परेशान है, बहुजन उनसे परेशान है, तो कैसे दावे वादे कर सकते हैं वो?
अभी तो उनसे पूछना पड़ेगा, कला कैसे आई उनके पास। ये तो ये रामदेव के चूर्ण का कमाल है। रामदेव एक चूर्ण देता है जिसमें ऑल is well वाला ना सुना था, ऑल is well, वो ऑल is well रहते हैं क्योंकि वो दुरुपयोग करते हैं।
हाँ। हम्म।
उनको पता होता है कि हम ऐसे दबा देंगे, कुचल देंगे तो कोई कुछ बोल नहीं पाएगा।
हम्म।
लेकिन जनता अब मुखर होकर बोलना शुरू कर दी है।
हम्म।
सिर्फ मसला इतना है,
हम्म। पर कह रहे हैं ना कि MODI है तो विकास की गारंटी है।
शौचालय गारंटी है, वो भी आधा।
शौचालय से क्या तकलीफ है? शौचालय बनवा दिए, काम तो अच्छा किया ही है ना।
अब मकान बुलडोजर चलवा दो, शौचालय रहेगा, मकान गायब हो जाएगा, बाहर सोया जाएगा, शौचालय जाएगा आदमी।
तो जितना मकान जरूरी है बेहद ही उतना शौचालय भी जरूरी है।
तो मकान ही नहीं शौचालय क्या मतलब रहेगा फिर? बताइए हमको आप।
हम्म।
अकबरपुर में शौचालय बनवा दो, मकान तोड़वा दो।
हम्म।
गाजियाबाद में अस्सी मकान तोड़वा दो, शौचालय बनवा दो।
हम्म।
समझने और सोचने की बात है, करने की बात है।
हम्म।
बस आप लोग समझदार हैं, सारा काफ़ी है।
हम्म।
सरकार पूरी तरह से भ्रष्ट और करप्ट है।
हम्म।
जनता की आवाज़ दबाने का प्रयास है, पर कोई दबने वाला नहीं है,
और वही सरकार भ्रष्टाचारियों को अंदर कर रही है,
लगता नहीं है। अगर लगता तो आज कई लोग जेल जाते।
तो जेल जा नहीं रहे हैं क्या लोग?
जो राम को ला सकते हैं वो नीरव MODI, मेहुल चौकसी को क्यों नहीं ला सकते?
ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया। सीधे तौर पर देखा जा सकता है कि किस तरीके से सरकार के विरोध में अब जनता खुद आ चुकी है कि जो इस सरकार से अगर काम नहीं हो रहा है तो सत्ता छोड़ देनी चाहिए इसको। और लगातार ईवीएम को लेकर भी ये सवाल उठ रहे हैं कि जो 400 पार के दावे वादे करती है कि शायद कहीं ना कहीं ईवीएम में धांधलेबाजी है, तभी ये सरकार बना पा रही है। बाकी इस पूरी बातचीत पर प्रतिक्रिया जरूर दीजिएगा। धन्यवाद।